हलो दोस्तों आप सब का स्वागत है आपके अपने चैनल हेल्थ टिप्स हिंदी में दोस्तों आज मैं आप सब के लिए एक बहुती महत्वपुन टॉपिक लेके आई हूँ आज मैं आपको बताने वाले हूँ तीन दिन अगर दूद में खजूर भीगो कर खा लिया तो ऐसा ह लोगा जिसकी आपने कल्बना नहीं की होगी आई ये जानते हैं इसके बारे में आज मैं दूद और खजूर के एक ऐसे परियोग के बारे में बताऊंगी और उनसे मिलने वाले फाइदों के बारे में बताऊंगी जो आपको लाखों रुपए खर्च करने के बावजूद भी नहीं मिल पाएंगे दूद और खजूर अकेले ही ताकत से भरपूर श्रोथ है और इनका शेक सेहत के लिए खजाना है ग्लुकोज और फेक्टोस से भरपूर खजूर एनरजी बूस्ट करने का सबसे बेस्ट सोर्स माना चाहता है एक्सपर्ट के अनुसर नास्ते में ख आखिर खजूर का दूद बनाना कैसे है आपको सबसे पहले पांच खजूर को एक लास दूद में डालकर दीमी आज पर दस मिनद तक पकने दे इसे आज से उतारे और गुनवना करेकर पीएं दूद और खजूर ताकत के लिए अच्छे श्रोथ है इसे नाश्ते में लेना खून की कमी यानि एनिमिया से बचाने में कारगर सावित होता है नमबर दू खुबसूरती बढ़ाई दूद में खजूर मिलाकर पीने से ब्लड सर्कूलेशन अच्छा होता है जिससे त्वचा निखरती है नमबर तीन इस ड्रिंक में फासफोरस होता है जो दातों को अबर की मात्र अधिक होती है जो डाइजेशन के लिए फाइदेमंद होता है इसे पीने से कबज की दिक्कत दूर होती है दूद और खजूर दोनों में क्यालसियम होता है जो जोडों के तर्द से निजात दिलाता है तो आप भी खजूर और दूद को नास्ते में शामिल कर इसे आप बहुत चल्द, fit और healthy रह सकते हैं तो दोस्तो ये थी हमारी आज की वीडियो उम्मिद करती हूं दोस्तो कि आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज लाइक करें कमेंट करें अगर आप हमसे कुछ पूछना चाते हैं या फिर आप किसी परिशानी का हल डोन रहे हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स पर कमेंट कर सकते हैं दोस्तो हमारी चैनल हेल्थ टिप्स हिंदी को सब्सक्राइब करना ना भूले हम फिर मिलेंगे आपकी प्रावलम हमारी सॉल्योशन के साथ मैं आऊंगी रोजान